जैसे कि आज हम आपको हाइट बढ़ाने वाले मेडिसिन के बारे में बताएंगे। जैसे कि आप बहुत ज़्यादा छोटे दिखते हैं, जो आपकी हाइट है वो बहुत ज़्यादा छोटी है, आपकी हाइट बढ़ नहीं रही है, तब इस समस्या में ये मेडिसिन डॉक्टर के द्वारा प्रेस्क्राइब किया जाता है। ये मेडिसिन हाइट को बूस्ट करने का काम करता है, यानी हाइट को बढ़ाने में ये मेडिसिन मदद करता है। ये मेडिसिन डॉक्टर उनको प्रिस्क्राइब करते हैं जिनकी हाइट है जो नहीं बढ़ता है, या फिर वो अपनी हाइट है जो और बढ़ाना चाहते हैं, तो इस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है। ये आपके बॉडी को, फिटनेस को एक प्रकार से ठीक करके रखता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं ये मेडिसिन और क्या दिक्कत, क्या समस्या रहती है मरीज को, तब भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। इस मेडिसिन का डोज क्या होता है, इस मेडिसिन का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, ये मेडिसिन लेना कैसे होता है, कौन ये मेडिसिन ले सकता है, कौन ये मेडिसिन नहीं ले सकता है, इसे एक दिन में कितनी बार लेना होता है, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से जानकारी हिंदी में देंगे। जैसे कि अगर किसी की हाइट है जो वो बढ़ नहीं रहा है, और एक प्रकार से हम कह सकते हैं जैसे कि उसकी हाइट बढ़ रही है, वो और भी अपनी हाइट को और भी बढ़ाना चाहते हैं, तब इस समस्या में डॉक्टर के द्वारा हाइट की जो मात्रा है उसे बढ़ाने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि ये मेडिसिन आपके पूरे शरीर को यानी आपके बॉडी फिटनेस को एकदम चुस्त दुरुस्त बना के रखता है। ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को भी एक तरह से प्रॉपर ठीक करके रखता है। जैसे कि आजकल क्या देखा गया है कि अगर किसी की जो हाइट है वो बहुत छोटी है, तो वो अपनी जो हाइट उसकी छोटी है उसकी वजह से उसके शरीर में काफ़ी ज़्यादा उसे अजीब सा महसूस होता है। हमेशा ऐसा लगता है कि लोग उसका मजाक भी उड़ाते हैं कभी-कभी जिनकी हाइट छोटी रहती है, या फिर वो अपने दोस्तों के साथ उठते बैठते हैं तो उसमें भी उनका काफ़ी ज़्यादा मजाक उड़ाया जाता है उनकी हाइट को लेकर के। तो इन सारी समस्याओं में ये काफ़ी अच्छा मदद करता है, यानी ये, ये जो आपके हाइट है ये आपके हाइट को बढ़ाने में काफ़ी मददगार ये मेडिसिन होता है। ये ये आपके हाइट को बढ़ाने का काम करता है। ये मेडिसिन डॉक्टर के द्वारा काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है।
जिनकी
हाइट हाइट नहीं बढ़ रही है और जैसे कि वो बहुत छोटे दिखाई देते हैं, तो इस समस्या में उनकी हाइट को बढ़ाने में ये मेडिसिन काफ़ी मददगार होता है। जैसे कि ये मेडिसिन अगर किसी की एज, जैसे कि अगर किसी का एज पंद्रह साल, सोलह साल, सत्रह साल, अट्ठारह साल, उन्नीस साल, बीस साल का अगर उनका एज है, तो ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा होता है।
जो।
जो उनकी एज है उन एज के अकॉर्डिंग जो उनकी एक प्रकार से पर्सनालिटी और उनका जो डील है, यानी जो उनकी एक तरीके से ग्रोथ है, हाइट है, उसे ये बढ़ाने में काफ़ी मददगार होता है। ये मेडिसिन डॉक्टर के द्वारा काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है। जब किसी की जो हाइट की ग्रोथ है वो नहीं बढ़ता है, तो इस समस्या में जो हाइट की ग्रोथ है उसे बढ़ाने में काफ़ी मददगार होता है ये मेडिसिन। चलिए अब हम आपको इस मेडिसिन के डोज के बारे में बताते हैं। इस मेडिसिन को डॉक्टर के द्वारा कैसे डोज निर्धारित करके खाने के लिए बताया जाता है। जैसे कि जो इस मेडिसिन का डोज होता है ये डॉक्टर के द्वारा निर्धारित करके मरीज को बताया जाता है। डॉक्टर मरीज़ की बॉडी वेट, उसकी दिक्कत और उसकी समस्या, उसकी एज के अकॉर्डिंग इस दवा का डोज निर्धारित करके बताते हैं। लेकिन जो इस दवा का डोज होता है एडल्ट में डॉक्टर के द्वारा एक टैबलेट या एक कैप्सूल सुबह या फिर एक कैप्सूल शाम को खाने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन बताया जाता है। ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा मेडिसिन होता है। डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन ग्रोथ, जब किसी का ग्रोथ है जो रुका रहता है, यानी जो उसकी पर्सनालिटी है, जो उसका डील है, यानी जो उसकी हाइट है वो रुकी रहती है, तो ये क्या काम करता है, ये उसकी हाइट और उसकी पर्सनालिटी को मेंटेनेंस यानी एक प्रकार से अच्छी तरीके से बनाने का काम करता है। चलिए अब हम आपको इस मेडिसिन के कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते हैं। जैसे कि इस मेडिसिन का कोई भी खास साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, लेकिन अगर आप इस मेडिसिन को ओवरडोज की मात्रा में लेंगे तो आपको नींद आ सकता है। आपकी आंखें हमेशा दवा लेने के बाद में ऐसा लगता है कि नींद के जैसा अभी आप सो जाएंगे, आपको सुस्ती महसूस हो, हो सकता है। अगर आप ओवरडोज की मात्रा में लेंगे तो आपके पेट में दर्द हो सकता है, आपको गैस की समस्या हो सकती है। तो यही कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट हैं जो जो देखने को मिलते हैं। इसके अलावा यदि आपको और कोई साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist से आप जाके तुरंत संपर्क करिए और ये मेडिसिन बंद कर दिए। जैसे कि जो और जैसे कि अगर किसी का एज है जो 21 साल प्लस है, यानी 22, 23, 24, 25 साल के हैं, तो उस समस्या में क्या होता है, जो उनकी हाइट होती है वो एक प्रकार से एकदम ना के बराबर उनकी हाइट बढ़ने की वो रहती है कि उनकी हाइट बढ़ती नहीं है। तब उस समस्या में आपको क्या करना है, अगर आपको अपनी हाइट बढ़ानी है तो आपको डेली रनिंग करना है, रनिंग के साथ में आपको दौड़ना है, जिम जाना है, और जैसे कि आपको लचकना है, कोई चीज़ पकड़ के आप जिम करिए, उसे लचकिए, रनिंग करिए, आप दौड़िए खूब, आप अपने शरीर को पूरी तरह से एक तरीके से जिम करिए। उसमें भी अगर आपकी जो हाइट है वो बढ़ने की कुछ उम्मीद है कि आपकी हाइट बढ़ सकती है। इसके अलावा यदि आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist से आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं। उसके बाद में कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन लें। कभी भी आपको कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन आपको अपनी मर्जी से उपयोग नहीं करना है।